Rafah crossing, WhatsApp sharing button share करना, ट्विटर शेयरिंग बटन करें, फेसबुक शेयरिंग बटन शेयर करना, टेलीग्राम शेयरिंग बटन शेयर करना, messenger sharing button, print sharing button. सात अक्टूबर को हमास द्वारा किए गए हमले के बाद गाजा पट्टी पर इजरायल द्वारा की गई नाकाबंदी के मद्देनजर मिस्र के साथ राफा सीमा पार करना गाजा में प्रवेश करने या वहां से निकलने की इच्छा रखने वाले नागरिकों के लिए एक महत्वपूर्ण बिंदु बन गया है। ये क्रॉसिंग अन्य क्रॉसिंगों के विपरीत इजरायल द्वारा नियंत्रित नहीं है। हालांकि मिस्र ने 10 अक्टूबर से Rafah Crossing को सील कर रखा है, जिससे लोगों और आपूर्ति के मार्ग को सुविधाजनक बनाने के लिए कूटनीतिक बातचीत हो रही है। स्थिति और भी गंभीर हो गई है क्योंकि इजरायल गाजा पर संभावित जमीनी आक्रमण की तैयारी कर रहा है। साथ ही इजरायल के हवाई हमलों के कारण पट्टी में रहने की स्थिति बिगड़ रही है। स्वरूप और प्रक्रिया। फिलिस्तीनी पक्ष की ओर क्रॉसिंग को दो बड़ी घुमावदार संरचनाओं द्वारा चिन्हित किया गया है जो एक पत्थर से बनी इमारत के ऊपर एक दूसरे को काटती हैं, जिसमें अलंकृत धातु के द्वार प्रवेश को अवरुद्ध करते हैं। हाल के दिनों में गाजा छोड़ने का इंतजार कर रहे लोग इस क्षेत्र में एकत्र हुए हैं। इन गेटों से गुजरने के बाद यात्रियों को एक और फिलिस्तीनी गेट मिलता है जहां उनके पहचान पत्रों की जांच की जाती है। वहां से वे आमतौर पर क्रॉसिंग के मिस्र वाले हिस्से तक थोड़ी दूरी तय करने के लिए बस में सवार होते हैं। निजी वाहनों को गुजरने की अनुमति नहीं है। मिस्र की तरफ पीले रंग के मुखौटे वाली एक चौड़ी संरचना है। सहायता कार्यकर्ताओं को इस गेट के पास अपने ट्रक पार्क करते हुए देखा गया है, क्रॉसिंग के खुलने पर फैसले का इंतजार करते हुए। गाजा के लिए महत्व। इजरायल और मिस्र दोनों द्वारा गाजा से लोगों और माल की आवाजाही पर लगाए गए प्रतिबंधों ने गाजा पट्टी में फिलिस्तीनियों की जीवन स्थितियों को बुरी तरह प्रभावित किया है। दोनों देशों ने परमिट प्राप्त करने पर गाजा से प्रवेश को अनिवार्य बना दिया है। मिस्र ने सुरक्षा चिंताओं के कारण राफा गेट को कभी-कभी बंद कर दिया है। 2022 में क्रॉसिंग 245 दिनों के लिए खुली थी, जिससे एक सौ तैंतीस शून्य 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 से अधिक लोगों के प्रवेश और एक सौ चौवालीस शून्य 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 लोगों के बाहर निकलने की सुविधा मिली। डीजल, रसोई गैस और निर्माण सामग्री जैसे आवश्यक सामान आमतौर पर पास के सलाहेदीन गेट से होकर गुजरते हैं, जो 2018 से चालू है। इससे पहले घरेलू सामान अक्सर भूमिगत सुरंगों के माध्यम से तस्करी किए जाते थे। युद्ध का प्रभाव। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त के अनुसार गाजा पर नियंत्रण रखने वाले सशस्त्र समूह हमास के खिलाफ इजरायल के जवाबी हवाई हमलों ने Rafah Crossing को नुकसान पहुंचाया है। क्रॉसिंग के पास कई हमलों की पुष्टि वीडियो और सैटेलाइट इमेजरी के माध्यम से की गई है।
गाजा से निकलने की उम्मीद में सीमा पर इंतजार कर रहे विदेशी पासपोर्ट धारकों ने बताया कि सीमा पर हमले के बाद उन्हें वहां से निकाला गया। अमेरिकी अधिकारियों ने आशा व्यक्त की कि इजरायल Rafah Crossing क्षेत्र पर बमबारी करने से बचेगा। वर्तमान स्थिति, विदेशी और दोहरे नागरिकों सहित सैकड़ों लोग संभावित खुलने की उम्मीद में क्रॉसिंग के गाजा की ओर एकत्र हुए हैं। हालांकि, विदेशी नागरिकों के प्रस्थान और मानवीय सहायता के प्रवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए इजरायल और मिस्र के साथ समझौता करने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य लोगों के प्रयास अभी तक सफल नहीं हुए हैं और सीमा बंद है। गाजा में कई अमेरिकी नागरिक सीमा खुलने की स्थिति में सीमा के पास अस्थायी आवासों में रह रहे हैं। अधिकांश गाजावासियों की तरह उन्हें फोन चार्ज करने के लिए बिजली की कमी और दवा, पानी और भोजन जैसी आवश्यक आपूर्ति पाने में कठिनाइयों के कारण संचार बाधाओं का सामना करना पड़ा है। इस सप्ताह एक समय पर क्रॉसिंग के गाजा पक्ष के गार्डों ने लोगों को सूचित किया कि यह बंद हो गया है, जैसा कि क्रॉसिंग पार करने की उम्मीद कर रहे एक फिलिस्तीनी अमेरिकी ने बताया। ये गार्ड कथित तौर पर हमास द्वारा संचालित आंतरिक मंत्रालय से थे। विभिन्न देशों से सहायता के ट्रक मिस्र से गाजा में प्रवेश करने की अनुमति का इंतजार कर रहे हैं। फोटो और वीडियो में सीमा से लगभग 30 मील दूर मिस्र के शहर अरिश में सहायता ट्रकों की कतारें दिखाई दे रही हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक अधिकारी ने कहा कि देरी का कारण विवाद और नौकरशाही संबंधी बाधाएं हैं, जिससे निराशा हो रही है।